Hello students, welcome you all to your channel Pharma Ed. So आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे that is our beta blockers, ठीक है ना। Beta blockers हमारी अभी हमारा चल रहा था anti adrenergic drugs. Anti adrenergic drugs में हमने डिस्कस कर लिए थे अल्फा ब्लॉकर्स एंड अब बात करेंगे beta blockers की। अब आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे लिखा है, एक मैंने लिखा है Antiadrenergic drugs एंड एक मैंने लिखा है Antihypertensive drugs. ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो हमारी beta blockers है ये Antiadrenergic drugs तो है ही, साथ ही साथ ये as a antihypertensive drugs में भी यूज़ की जाती है, इसलिए इनको हम दोनों तरह के क्लासिफिकेशन में यूज़ करते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं definition activity of catecholamines. Catecholamines क्या होते हैं हमारे न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है ना। एंड Antiadrenergic drugs क्या होती है हमारी, ऐसी ड्रग्स होंगी जो इन न्यूरोट्रांसमीटर्स के एक्शन को ब्लॉक कर देंगी, ताकि अब ये न्यूरोट्रांसमीटर कौन कौन से होते हैं, हो सकते हैं हमारे, that is our adrenaline and noradrenaline. These two are the catecholamines, या हम बोल सकते हैं these two are the neurotransmitters, ठीक है ना। सो, हमारी Antiadrenergic drugs इन्हीं एड्रेनलिन एंड नॉर एड्रेनलिन को इनहिबिट करती है ताकि वो अपने रिसेप्टर से बाइंड ना हो पाए एंड उनका एक्शन प्रोड्यूस ना हो पाए, ठीक है ना। अब सिम्पैथ, इन्हीं को हम बोलते हैं क्या, sympatholytic drugs. These are also called sympatholytic. Lytic का मतलब क्या होता है, हमेशा अपोजिट करना, ठीक है ना। एड्रेनर्जिक रिसेप्टर या एड्रेनलिन जैस जो या जो एड्रेनलिन होगा उससे जस्ट अपोजिट ये काम हमारे ड्रग्स करेंगे, ठीक है ना। That is why इसको हम बोलते हैं सिम्पैथोलाइटिक्स। मैं बार बार बोल रही हूँ सिम्पैथोलाइटिक, सिम्पैथोमाइमेटिक, इसमें बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो हमेशा याद रखिए जिसमें लाइटिक लगा होगा it means कि वो एंटी वाली ड्रग हो गया, यानी एंटी एड्रेनर्जिक हो गया, ठीक है, एंटी कोलिनर्जिक हो गया, पैरासिम्पैथोलाइटिक्स हमारी एंटी कोलिनर्जिक ड्रग्स हो गई। सो लाइटिक्स हमेशा एंटी होगी एंड अगर माइमेटिक होगी तो it means कि एड्रेनर्जिक ड्रग्स या कोलिनर्जिक ड्रग्स ऐसे उनमें एंटी नहीं लगा रहेगा। So these are drugs also called sympatholytic drugs. They actually prevent the activation of adrenergic receptors. ये ऐसी ड्रग्स होती हैं जो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स के एक्टिवेशन को प्रिवेंट करती हैं। एड्रेनर्जिक रिसेप्टर के एक्टिवेशन का मतलब क्या है भाई, मान लीजिए ये यहाँ पे ये, ये रिसेप्टर है, ठीक है ना। अब इस रिसेप्टर को एक्टिवेट कौन करेगा, जाहिर सी बात है हमारा क्या, न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है ना। अब ये न्यूरोट्रांसमीटर जब इस रिसेप्टर पे जाकर के बाइंड करेगा तभी तो एक्शन आएगा ना भाई इस न्यूरॉन में। तो सिंपल बात यह है कि ये ऐसी ड्रग्स होती हैं जो एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स के एक्टिवेशन को ब्लॉक करती हैं, उनको एक्टिवेट नहीं होने देती हैं। सिंपल सी बात इतनी है। अब बात करते हैं हमारे कितने टाइप के एड्रेनर्जिक रिसेप्टर होते हैं। एक होता है हमारा अल्फा रिसेप्टर, दूसरा होता है हमारा बीटा रिसेप्टर। अल्फा रिसेप्टर हमारे alpha one and alpha two receptor, beta receptor हमारे Beta one, beta two and beta three receptor, यानी कि जो हमारी एड्रेनर्जिक ड्रग्स हैं इसीलिए दो क्लास में है कि यानी कि एक हो गई हमारी अल्फा ब्लॉकर्स जो alpha one and alpha two receptor को ब्लॉक करेंगी, एंड फिर आती है हमारे beta blockers जो beta one, beta two and beta three receptor को ब्लॉक करेंगी। अच्छा, इन रिसेप्टर्स की लोकेशन कहाँ कहाँ है हमारी बॉडी में, इस इसके लिए मैंने पहले जो vedio बना रखा है, आप जाके सबसे पहले उस vedio को देखिए, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि ये जो रिसेप्टर्स हैं इनकी लोकेशन कहाँ, एंड उनसे जब ड्रग्स या एसिटाइल कोलिन जब बाइंड करता है या जितने जो भी हमारे न्यूरोट्रांसमीटर जो बाइंड करते हैं वो किस तरीके से एक्शन प्रोड्यूस करते हैं, तो वो आपको उस vedio में क्लियर हो जाएगा। तो ऐसी drugs, the drugs that block the alpha adrenergic receptor are called alpha blockers. ऐसी ड्रग्स जो अल्फा एड्रेनर्जिक रिसेप्टर को ब्लॉक करती हैं उनको हम बोलते हैं अल्फा ब्लॉकर्स, एंड वो ड्रग्स जो बीटा रिसेप्टर को ब्लॉक करती हैं उनको हम बोलते हैं beta blockers, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है beta blockers का। अब यहाँ पे तीन तरह के से क्लासिफिकेशन है, एक है हमारा नॉन सेलेक्टिव, दूसरा आता है हमारा सेलेक्टिव, एंड तीसरा आता है हमारा विद अल्फा ब्लॉकिंग एक्टिव। क्या मतलब है भाई इसका? नॉन सेलेक्टिव में मतलब आप ये समझ लीजिए कि ये वो ड्रग्स होंगी कि बॉडी में जितने भी बीटा रिसेप्टर होंगे, चाहे वो बीटा वन हो, चाहे वो बीटा टू हो, चाहे वो बीटा थ्री रिसेप्टर हो, ठीक है ना, उन सबको ब्लॉक करेंगी। अब हमें ब्लॉक करवाना है बेसिकली बीटा वन रिसेप्टर को, तो ये ड्रग्स नॉन सेलेक्टिव हैं, ठीक है ना, इनको नहीं पता कि कौन सा वाले बीटा को बाइंड इनहिबिट करना है, तो ये beta one, beta two and beta three जितने भी बीटा रिसेप्टर्स होंगे उन सब के रिसेप्टर पे जा करके एंड अपना एक्शन करेंगी। That is why they are called non selective. इसमें आपको इतना याद रखना है कि जो हमारी कुछ ड्रग्स है जैसे नाडोलोल है, ठीक है, propanolol है, टीमोलोल है, ये सब हमारी नॉन सेलेक्टिव ड्रग्स, यानी कि ये beta one, beta two and beta three receptor सबको ब्लॉक कर सकती हैं। अब आ जाइए सेलेक्टिव पे। अब सेलेक्टिव का मतलब क्या? सेलेक्टिव का मतलब है ये वो ड्रग्स होंगी जो रिक्वायर्ड बीटा रिसेप्टर पे ही जा करके एंड अपना एक्शन प्रोवाइड करेंगी, बीच में कहीं नहीं किसी की बीटा टू को भी जाके बाइंड हो गए, बीटा थ्री को भी जाके बाइंड हो गए, ऐसा नहीं है। These drugs selectively block the action of beta one receptor. और एक चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि हमारे हार्ट में पाया जाता है बीटा वन रिसेप्टर और हमें ब्लॉक करना है बीटा वन रिसेप्टर ही, बाकी हमें लंग्स से मतलब नहीं है, बाकी हमें लीवर से मतलब नहीं है, या बॉडी के अनदर पार्ट पे जो भी बीटा रिसेप्टर्स हैं उनसे मतलब नहीं है। That is why they are called non selective, sorry, that is why they are called selective drugs because they act on particular beta receptor, ठीक है ना। अब इसमें ड्रग्स कौन कौन सी आती हैं? That is atenolol, esmolol, metoprolol, bisoprolol, betaxolol and bevantolol, ठीक। फिर आ जाइए हमारी एसिब्यूटोलोल एंड कैलिप्रोटोलोल। तो ये हमारी क्या है, हमारी सेलेक्टिव ड्रग्स हैं जिनको पता है कि हमें इसी रिसेप्टर को बाइंड करना है, तो वो किसी भी दूसरे रिसेप्टर पे अपना जा करके एक्शन प्रोवाइड नहीं करेंगे, ठीक है। अब आ जाइए ऐसी drugs with alpha blocking activity, ऐसी ड्रग्स जो अल्फा रिसेप्टर को भी ब्लॉक करती हैं उन्हीं को हम, हमें इतना तो हमने पढ़ लिया कि भाई बीटा ब्लॉकर ये है, बीटा ब्लॉकर वो है, बीटा ब्लॉकर, लेकिन यूज़ क्या है बीटा ब्लॉकर का, किस लिए यूज़ की जा रही हैं, इसको कुछ आप इस तरीके से समझिए। होता क्या है कि किसी रीज़न से जो हमारा ये हार्ट है ना, ये वाला सेक्शन, ठीक है ना, ये जो हार्ट है, इस हार्ट में किसी रीज़न से आप बोल सकते हैं बहुत तेज़ी से ये काम करने लगेगा, ठीक है ना, जिसकी वजह से इंक्रीज Cardiac Load, यानी कि Cardiac Load बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, ठीक है ना। अब अगर Cardiac Load बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि जो हार्ट रेट है वो भी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, generally when there is a increase cardiac load, cardiac load यानी कि बहुत तेज़ी से जो है हार्ट ब्लड को पंप कर रहा है, उसकी वजह से number of impulse passes to the heart is increase. अब भाई वो काम अगर तेज़ी से कर रहा है तो जाहिर सी बात है उसके पास जो इम्पल्स आएंगी वो भी काफ़ी फास्ट होंगी, यानी हमारे हार्ट के पास। उस रीज़न से which result in increase oxygen consumption to the heart. अब यानी कि हमारा हार्ट जो है वो काफ़ी तेज़ी से काम करे, तो अगर तेज़ी से काम करे तो जाहिर सी बात है उसको ऑक्सीजन की सप्लाई या ऑक्सीजन की डिमांड भी उसको ज़्यादा होगी। अब उस कंडीशन में क्या होगा, however due to low oxygen supply resulting in development of heart disease, angina and myocardial function, ठीक है ना। अब अगर कोई ऐसा पेशेंट है जिसको लो ऑक्सीजन की वजह से उसका जो हार्ट है उसको प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में लो ऑक्सीजन की सप्लाई हुई तो उस कंडीशन में हार्ट का कुछ हिस्सा जो है जिसको हम बोलते हैं वो डेड भी हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं मायोकार्डियल इन्फेक्शन, या कई सारी डिजीज़ क्रिएट हो सकती है, एंजाइना क्रिएट हो सकता है। तो मतलब कि वर्क जो Cardiac Load है हार्ट का वो बढ़ जाने की वजह से हो सकता है कि हार्ट डिजीज़ भी अराइज हो सके, क्योंकि अगर Cardiac Load बढ़ जाएगा और बॉडी उतनी ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं कर पाएगी या ब्लड का सप्लाई नहीं कर पाएगी तो उस कंडीशन में हार्ट के टिश्यूज़ जो हैं वो डेड हो जाएंगे एंड हार्ट, हार्ट जो है वो खुद भी डेड हो सकता है। तो अब हम क्या कर सकते हैं इस रीज़न में, इस कंडीशन में हम जनरली ये कर सकते हैं कि हार्ट रेट को डिक्रीज़ किया जाए। अब हार्ट रेट को कैसे डिक्रीज़ करेंगे, तो जो उसके पास नंबर ऑफ इम्पल्स आ रही है ना, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन वाली, उस नंबर ऑफ इम्पल्स को हम किसी रीज़न से कम कर सकते हैं। तो अगर मान लीजिए कि हमारे हार्ट पे ये नंबर ऑफ इम्पल्स जो है, ठीक है ना, इस पे इम्पल्स जो है वो ज़्यादा आ रही है, तो हम इस इम्पल्स को अगर कम कर दें तो जाहिर सी बात है हार्ट का Cardiac Load डिक्रीज हो जाएगा। और अगर हार्ट का Cardiac Load, Cardiac Load समझ रहे हैं ना, मतलब हार्ट पे कितना लोड आ रहा है, कितना काम करने के लिए प्रेशर आ रहा है, एंड वो काम करने के लिए उसको इम्पल्स चाहिए या बोल सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो वो जो इम्पल्स है वो कितनी चाहिए या जो लोड है वो कितना चाहिए, इसी को हम बोलते हैं Cardiac Load, ठीक है ना। तो अगर हम किसी रीज़न से वो जो नंबर ऑफ इम्पल्स जनरेट हो रहे हैं जिसकी वजह से Cardiac Load बढ़ रहा है हमारे हार्ट पे, उस इम्पल्स को ही अगर हम ब्लॉक कर दें, ठीक है ना। कैसे ब्लॉक करेंगे? उस रिसेप्टर को ही ऑक्यूपाई कर लेंगे ताकि जो एड्रेनलिन है या नॉर एड्रेनलिन है वो अपने रिसेप्टर से बाइंड ना हो एंड फर्दर जो है आप बोल सकते हैं कि हार्ट रेट इंक्रीज ना हो। सो, यहाँ पे जो है हमारा, हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारी ड्रग्स हैं, जो beta blockers हैं, वो जनरली क्या करेंगी, they block the number of impulse passes to the heart, कि वो जो हार्ट के पास बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ इम्पल्स जनरेट हो रही हैं उनको ही ब्लॉक कर देंगी, जिसकी वजह से जो हार्ट रेट है वो नॉर्मल पे आ जाएगी, ठीक है ना। So this is the main funda behind the use of beta blocker, क्योंकि हम क्या चाहते हैं, जो हार्ट है उसका Cardiac Load डिक्रीज किया जाए। Cardiac Load कैसे डिक्रीज करेंगे? बाय डिक्रीजिंग द। अब क्या क्या यूज़ है हमारे इस beta blockers का। सबसे पहले अगर हम हार्ट पे बात करें तो ये क्या करेंगे, it depress S A node and A V node. S A node and A V node का रोल क्या था, ये क्या करती हैं, इम्पल्स को जनरेट करती हैं, जिसकी वजह से पूरी जो हार्ट में है उसमें इम्पल्स जनरेट होती है एंड स्प्रेड होती है। मतलब कि आप ये समझ लो कि काम करने के लिए जो इम्पल्स चाहिए वो इम्पल्स ये जो एस ए नोड है ना, ये एस ए नोड ही करता है। This is the S A node and A V node. So अब ये जो ड्रग्स हैं हमारी, ये S A node and A V node को डिप्रेस कर देंगी, जिसकी वजह से पहली बात तो स्टार्टिंग में ब्रेडिकार्डिया होगा, यानी कि आप बोलते हैं इंक्रीज हार्ट रेट से डिक्रीज हार्ट रेट हो जाएगा। ब्रेडिकार्डिया मतलब डिक्रीज हार्ट रेट, ठीक है ना। फिर इसके अलावा beta blockers क्या करेंगी, block beta one receptor present on the heart. जो बीटा वन रिसेप्टर पाया जाता है हार्ट का, उसको ब्लॉक करेंगी, जिसकी वजह से decrease heart rate, decrease cardiac load and decrease oxygen consumption, ये तीनों चीज़ें जो है वो एक साथ हो जाएंगी अगर हम beta blockers के थ्रू बीटा वन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर रहे हैं तो, ठीक है ना। हमारी beta blockers है वो पेरीफेरल वैसो कंस्ट्रिक्शन भी करती हैं। वैसो कंस्ट्रिक्शन का मतलब होता है constriction of the blood capillaries. तो अगर ये हमारी ड्रग्स वैसो कंस्ट्रिक्शन करेंगी, ठीक है ना, वैसो कंस्ट्रिक्शन कुछ इस तरीके से समझिए आप लोग कि मान लीजिए ये ब्लड वेसल है, ठीक है ना। अब ये ब्लड वेसल में जितना ब्लड फोर्स लगा रहा है उसकी वॉल पे, उसी को हम बोलते हैं पेरीफेरल वैसो कंस्ट्रिक्शन। तो अब देखते हैं इफेक्ट हमारे बीटा ब्लॉकर का ब्रोंकाई पे। एक चीज़ हमें याद रखना है, जो beta blockers होती हैं वो कभी भी अस्थमा के पेशेंट्स को नहीं दी जा सकती। इसका रीज़न क्या है, उसमें भी बीटा में नॉन सेलेक्टिव beta blockers हम कभी भी अस्थमा के पेशेंट्स को नहीं देते। इसका रीज़न ये है कि जो नॉन सेलेक्टिव beta blockers होती हैं वो beta one, beta two, beta three तीनों रिसेप्टर्स पे जाकर के बाइंड होती हैं एंड एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स को इनिबिट करती हैं। अब जो बीटा टू रिसेप्टर होता है ना, दिस वन, ये बीटा टू रिसेप्टर, ये बीटा टू रिसेप्टर पाया जाता है किस पे, ब्रोंकाई पे, ठीक है, किस पे, ब्रोंकाई पे। एंड अगर हम नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर देंगे तो ये एंटागोनिस्ट ब्रोंकाई पे जाकर के इस बीटा टू रिसेप्टर को भी इनहिबिट करेंगे, जिसकी वजह से ब्रोंकी कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, ठीक है ना। ब्रोंकाई कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब क्या है कि जो ब्रोंकाई है ना, इसका पाथवे, मान लीजिए ये ब्रोंकाई है तो इसका पाथवे जो है वो काफ़ी नैरो हो जाएगा। नैरो होने की वजह से लेस ऑक्सीजन एंटर करेगी ब्रोंकाई में, एंड अगर ऑक्सीजन कम एंटर करेगी तो जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं उनको तो ज़्यादा अमाउंट में ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर लेस ऑक्सीजन जाएगी तो भाई उनको लंग्स में ऑक्सीजन कम जाएगी, उस वजह से अस्थमा के पेशेंट्स को बहुत जल्दी अस्थमा का अटैक आ सकता है अगर लेस ऑक्सीजन जाएगी तो। इसी-, इसीलिए कभी भी beta blockers जो हैं वो भी non selective beta blockers, beta selective दे सकते हैं जो सिर्फ बीटा वन रिसेप्टर को ब्लॉक करती हैं, ठीक है, लेकिन बीटा टू बीटा टू या, या नॉन सेलेक्टिव beta blockers हम कभी भी अस्थमा के पेशेंट्स को नहीं दे सकते, क्योंकि ये इनहिबिट करती हैं बीटा टू रिसेप्टर को, एंड बीटा टू रिसेप्टर पाया जाता है हमारी ब्रोंकाई में, जिसकी वजह से ब्रोंकाई कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, एंड ब्रोंकाई कॉन्स्ट्रिक्शन होगा तो जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं उनके ब्रोंकाई में, ये ब्रोंकाई समझ रहे हैं ना, ये वाला एरिया जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिससे लंग्स में एयर जाती है, उनमें उन, वो पैसेज बहुत नैरो हो जाएगा, बहुत कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से लेस ऑक्सीजन जाएगी लंग्स में एंड अटैक जो है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो जाएगा। सो हेंस propanolol कभी भी अस्थमा के पेशेंट्स को नहीं दिया जा सकता, ठीक है ना। अब आती है बात हमारे that is a skeletal muscles. Skeletal muscles पे क्या इफेक्ट होता है हमारे beta blockers का? अगर क्रोनिक यूज़, क्रोनिक यूज़ का मतलब है कि बहुत टाइम से अगर कोई पर्सन यूज़ कर रहा है, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, अगर कॉन्टीन्यूस beta blockers का यूज़ करेगा तो जो स्केलेटल मसल्स है ना, स्केलेटल मसल्स जैसे हाथ की मसल्स, पैर की मसल्स, ठीक है, these are the skeletal muscles, क्योंकि हमारे बोन से डायरेक्ट जुड़ी हुई हैं तो इनको हम बोलते हैं स्केलेटल मसल्स। तो हाथ पैर की बोन्स में जो है वो बहुत ज़्यादा वीकनेस इंड्यूस हो सकती है या टायर्डनेस इंड्यूस होती है, क्योंकि हमारे स्केलेटल मसल्स पे हमारे बीटा टू रिसेप्टर पाए जाते हैं, एंड अगर कॉन्टीन्यूसली अगर हम नॉन सेलेक्टिव beta blockers देंगे तो ये non selective beta blockers skeletal muscles के बीटा टू रिसेप्टर पे भी जाकर के अपना इफेक्ट देंगी एंड उनको इनहिबिट करेंगे, जिसकी वजह से एक बहुत ज़्यादा टाइम तक लॉन्ग अगर कोई ड्यूरेशन से यूज़ करेगा तो उसको वीकनेस एंड टायर्डनेस हो सकती है, ठीक है ना। तो this is the about the pharmacological role of beta blockers. पहला हमने क्या पढ़ा, दैट इज़ अ हार्ट पे क्या उसका रोल है, दूसरा हमने ब्लड वेसल्स पे क्या रोल है, तीसरा हमने पढ़ा ब्रोंकाई पे क्या रोल है, एंड फोर्थ हमने पढ़ा स्केलेटल मसल्स पे क्या रोल है। अब हम देखते हैं adverse effect of beta blocker. Beta blockers का एडवर्स इफेक्ट क्या है। सबसे पहले मैंने क्या बताया कि ब्रेडिकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया का मतलब क्या होता है, क्योंकि हम beta blockers किस लिए दे रहे हैं, हार्ट रेट को डिक्रीज करने के लिए, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को डिक्रीज करने के लिए। अभी हमने इससे पहले जस्ट पढ़ा था ना, ये देखिए इसमें कि हम किस लिए दे रहे हैं, फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो है वो आपको जो बोल सकते हैं कि हार्ट रेट जो है वो डिक्रीज हो जाए। लेकिन अगर कॉन्टीन्यूसली अगर हम ये beta blockers देंगे तो जाहिर सी बात है एक टाइम के बाद ये जो beta blockers हैं ये क्रोनिक यूज़ पे ब्रेड ब्रेडिकार्डिया इंड्यूस कर सकती हैं, जिसको हम बोलते हैं डिक्रीज हार्ट रेट, ठीक है ना। सो क्रोनिक यूज़ पे ये ड्रग्स जो हमारे हार्ट में ब्रेडिकार्डिया इंड्यूस कर सकती हैं, यानी डिक्रीज हार्ट रेट कर सकती हैं, ठीक है। अगर हम बात करें रेस्पिरेटरी सिस्टम पे, तो मैंने क्या बताया कि ब्रोंकोस्पाज्म, ब्रोंको, ब्रोंकोस्पाज्म का मतलब स्पाज्म मतलब कंस्ट्रिक्ट कर देना, तो ब्रोंकाई को कंस्ट्रिक्ट करेंगे जिसकी वजह से ये बीटा टू रिसेप्टर को भी अफेक्ट करेंगे एंड इसलिए ये अस्थमा के पेशेंट्स को नहीं दी जा सकती हैं, ठीक है। स्लीप डिस्टर्बेंस, सीएनएस यानी कि ब्रेन पे ये स्लीप डिस्टर्बेंस करेंगे, मेंटल डिप्रेशन हो सकता है। अच्छा, ये जो एडवर्स इफेक्ट है हमेशा याद रखना है, ये वन टाइम इफेक्ट नहीं है कि एक दिन खा लिया तो ये इफेक्ट आएगा, नहीं, ये क्रोनिक यूज़ वाले इफेक्ट हैं कि कोई लॉन्ग ड्यूरेशन तक अगर बीटा ब्लॉकर ले रहा है तो उस कंडीशन में उसको ये, ये इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है ना। चौथा आता है हमारा मस्कुलर वीकनेस, जो मैंने आपको बताया कि स्केलेटल मसल्स पे हमारे बीटा टू रिसेप्टर पाए जाते हैं। बीटा टू रिसेप्टर्स क्या करते हैं, स्केलेटल मसल्स पे कॉन्ट्रैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अगर beta two block, non selective beta blockers अगर दे रहे हैं तो उसकी वजह से मस्कुलर वीकनेस इंड्यूस हो सकती है, ठीक है ना। एंड लास्ट आता है हमारा that is a withdrawal symptom. Withdrawal symptom का मतलब क्या है कि अगर कोई पेशेंट बहुत लंबे ड्यूरेशन से beta blockers ले रहा है और उस कंडीशन में अगर वो छोड़ देता है तो उस कंडीशन में उसकी बॉडी जो है वो शिवरिंग करेगी, उसको नर्वसनेस फील होगा, या आप बोल सकते हैं ना कि, अ, ड्रग एडिक्शन जैसे जो सिम्टम्स आते हैं वैसे उसी को हम बोलते हैं विड्रॉल सिम्टम, कि ड्रग लेते लेते एंड अचानक से छोड़ देना उसी को बोलते हैं विड्रॉल सिम्टम, क्योंकि बॉडी क्या होती है हैबिचुअल हो जाती है उस चीज़ के लिए, ठीक है ना। और अगर हम मोर साइंटिफिक टर्म में जाएं तो जो रिसेप्टर्स होते हैं they are more sensitive regarding the drug, तो अब उनको अपना एक्शन करने के लिए ड्रग ही चाहिए होती है बेसिकली। सो एक बोल सकते हैं कि विड्रॉल सिम्टम अराइज होता है अगर हम अ-, अचानक से ड्रग को छोड़ दें। अब इसलिए क्या किया जाता है कि जो ड्रग है उसको बहुत धीरे धीरे कंसंट्रेशन में कम किया जाता है। अगर मान लो कि इसको स्टॉपेज करना है beta blockers को, तो उसकी डोज को धीरे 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 कम किया जाएगा, ताकि अगर अचानक से कम करेंगे तो बॉडी विड्रॉल सिम्टम देने लगेगी, स्वेटिंग इंड्यूस होने लगेगा, वॉमिटिंग इंड्यूस होगा, चक्कर आएगा या फेंट होने लगेगा इंसान। This is the withdrawal symptom of beta blocker, ठीक है। अब लास्ट बात करते हैं हमारे ड्रग इंटरेक्शन की। ड्रग इंटरेक्शन मतलब beta blockers किन किन ड्रग्स के साथ नहीं दी जा सकती है। तो पहला है, यहाँ पे मैंने propanolol लिया है एक पहला में। propanolol कभी भी वेरापामिल, वेरापामिल क्या है, एंटी कन्वर्जन ड्रग है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग, एपिलेप्सी में दी जाती है। तो एप-, वेरापामिल के साथ propanolol कभी भी नहीं दी जा सकती क्योंकि ये कार्डियक डिप्रेसेंट करती है। कार्डियक डिप्रेसेंट अगर करेगी तो जाहिर सी बात है हार्ट अटैक आने के चांसेस हो सकते हैं, ठीक है ना। तो ये कार्डियक अरेस्ट आने के चांसेस हो सकते हैं। सो इसलिए कभी भी propanolol वेरापामिल के साथ नहीं दी जाएगी। नेक्स्ट आता है बीटा ब्लॉकर कभी भी इंसुलिन के साथ नहीं दिया जाएगा। इसका रीज़न ये है कि जो नॉन सेलेक्टिव beta blockers होती हैं वो ग्लाइकोजेनेलिसिस, ग्लाइकोजेनेलिसिस का मतलब क्या समझे, ग्लाइकोजेनेलिसिस का मतलब है यानी कि ग्लू-, ग्लाइकोजन का, ये मान लीजिए ये ग्लाइकोजन है, तो ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में कन्वर्जन, इसमें ग्लूकोज में, तो अब ग्लूकोज क्या है हमारी बॉडी के लिए काफ़ी एसेंशियल है, तो उस कंडीशन में अगर ये ग्लूकोज का ब्रेकडाउन रुक जाएगा, कौन रुकता है, बीटा ब्लॉकर, तो अगर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन रुक जाएगा तो उस कंडीशन में जो इंसुलिन का इफेक्ट है वो नहीं आ पाएगा।
ठीक है। सो इसलिए ये beta blockers कभी भी इंसुलिन के साथ नहीं दी जा सकती है। नेक्स्ट आता है कोलेस्ट्रामाइन। कोलेस्ट्रामाइन हमारी कौन सी ड्रग है? बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट है, जो हाइपरलिपिडेमिक एजेंट्स में या हाइपर कोलेस्ट्रॉल में दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये beta blockers उनके साथ नहीं दिया जाएगा क्योंकि ये कोलेस्ट्रामाइन के एक्शन को इनहिबिट करती है। So this is all about the beta blocker. अगर आपको इस टॉपिक में कोई भी डाउट है, कोई भी क्यूरी है, तो आप मुझसे कमेंट में मुझे बता सकते हैं, ठीक है ना। So thank you so much for the watching and please channel को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि नेक्स्ट vedio आप किस पे पढ़ना चाहते हैं। Thank you so much for the watching.